नमस्कार दोस्तों, तो ग्रीन एनर्जी, ग्रीन एनर्जी ही फ्यूचर है, ये मैंने आपको कई बार कहा है। बाकी स्टॉक्स में आप पैसा लगाएं ना लगाएं, ग्रीन एनर्जी हमेशा ही आपको प्रॉफिटेबिलिटी देगा, लॉन्गर टर्म में देगा, शॉर्टर टर्म में नहीं। देखिए एक्सिस जो का जो ग्रोथ अपॉर्चुनिटी का फंड है उसने भी देखिए दस लाख शेयर उठाए हैं Tata POWER के। दस लाख शेयर का मतलब समझते हैं करीबन करीबन आप चौबीस पच्चीस करोड़ का माल उठाया उन्होंने। चौबीस पच्चीस करोड़ का माल उठाने का मतलब ये है कि वो सोच रहे हैं कि फ्यूचर में इसकी ग्रोथ क्या अपॉर्चुनिटी होने वाली है। कि ये क्यों एक्चुअली में क्या होता है, जो ग्रोथ अपॉर्चुनिटी वाले स्टॉक होते हैं वो लॉन्ग टर्म के लिए होते हैं, लॉन्ग टर्म वाले की सोच के रखते हैं कि इसमें कितनी ग्रोथ हो सकती है। अब देखिए आज के दिन की बात कर लें, देखिए अडानी ग्रीन एनर्जी ऊपर था, आपका Tata POWER ऊपर था, ओएनजीसी क्रूड ऑयल की वजह से था, गेल जैसे स्टॉक्स ऊपर थे। गैस से रिलेटेड और सिर्फ रिन्यूएबल एनर्जी से रिलेटेड जो स्टॉक्स है वही ऊपर की तरफ थे, बाकी जितने स्टॉक्स थे उन्होंने नीचे की तरफ की दिशा देखी हुई थी और वहीं की तरफ नीचे की तरफ ही जा रहे थे बाकी सारे स्टॉक्स। अगर मैं आपको एग्जांपल दूं तो अडानी ट्रांसमिशन, जो कि आपको लग रहा था बहुत अच्छा हो सकता है, फ्यूचर के लिए नहीं है ये इतने अच्छे स्टॉक्स। जो भी ग्रीन एनर्जी से रिलेटेड है, पावर ग्रिड भी नहीं है, ग्रीन एनर्जी में जो इन्वेस्टमेंट कर रखी है वही स्टॉक्स ऊपर जा सकते हैं, नीचे बाकी शॉर्ट टर्म के लिए ऊपर जा सकते हैं पर बाकी टाइम में वो नीचे ही आएंगे। Tata POWER कंपनी आज देखिए दो सौ सत्ताईस पे है, दो सौ तीस एक पॉइंट है जो उसको फिर से ब्रेकआउट करना है और वो करेगा आने वाले टाइम में। कोई रिकमेंडेशन नहीं है, बट हाँ स्टॉक के लिए अच्छी खबर है तो बताना ज़रूरी है। धन्यवाद।